हेलो दोस्तो वेलकम टू माई चैनल जीके एजुकाट जीके एजुकाट चैनल में आप सभीका एक बार फिर्षे हार्दिक स्वागत है दोस्तो ये मेरी इंग्लिश ग्राम्मर की स्रीफ चल रही है जिसको मैं लूशेंट इंग्लिश ग्राम्मर से कवर कर रहा हूँ इसमें अभी तक हम नोग चैप्टर कवर कर चुके है अभी चैप्टर नमबर 10 चल रहा है टाइम एड़ दा टैंस यानि सम्या और काल इस चैप्टर पर अभी तक हम चार वीडियो बना चुके है जिसमें अभी तक हम पास टैंस तक कवर कर चुके है उन वीडियो का लिंक आपको description में मिल जाएगा अगर आपने भी वीडियो नहीं देखिया तो एक बार उन वीडियो को जुरूर देखे और आगे बढ़े दोस्तो टैंस का एचेप्टर आपकी English speaking के लिए काफी important है और competition exam के लिए काफी important है अगर आप tense के rules याद कर लेते हैं structure याद कर लेते हैं तो आपके English के तयारी अच्छी हो सकते हैं और आपके English speaking भी अच्छी हो सकती है जो English coaching की classes होती है उसमें भी यह सब सिखाया जाता है तो दोस्तो past tense में अभी तक past perfect continuous tense बचाता उसको इस वीडियो में cover करेंगे उसके बाद future perfect tense के भी सभी types इस वीडियो में cover कर लेंगे और इसके साथ ये chapter खतम हो जाएगा तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं तो past tense का last type आ जाता है past perfect continuous tense जिसका structure बनेगा subject had been बर्ब की fourth form plus object फिर four since or time जापर perfect continuous की बात होगी चाहे वो present tense हो past tense हो या फिर future tense हो perfect continuous tense में four or since का use किया जाएगा ऐसे हमने present perfect continuous tense में पढ़ा था लेकिन future continuous tense में हम four since की जगा किसका use करेंगे from का यही तिनों में difference है तिनों का difference आपको comparison करना है तब ही आप तिनों के types अच्छी तरह से याद कर पाएंगे और structure इनके काफी important है perfect continuous tense present में है तो हम had or have been बर्ब की fourth form का use करेंगे perfect continuous tense past में है तो हम use करेंगे had been plus बर्ब की fourth form का यह भी दोनों में difference है future come आगे पढ़ेंगे तो use of past perfect continuous tense जिसका first rule आ जाता है past perfect continuous tense का प्रियोग जो है ऐसे actions के लिए करते हैं जो past में जारी थे बितेवे सम्में में चल रहे थे जैसे his elder sister had been dancing for two hours तो had been dancing यानि यह क्या हो गया had been वर्ब की fourth form वर्ब की fourth form क्या होगी वर्ब की first form के साथ आईन जी का यूज करेंगे और for या since का यूज करेंगे तो यह बन जाता है past perfect continuous tense तो इसका meaning क्या बनेगा his elder sister had been dancing for two hours उसकी बड़ी बहन पिछले दो गंटे से नाच रही थी I had been reading a novel since 2013 मैं 2013 से यह पुछतक पढ़ रहा था तो since और for हम का यूज करेंगे इसके rules भी हम first वीडियो में cover कर चुके है for और since का का पर यूज के जाते है वो आप वीडियो में जाकर देख सकते है she had been singing a song my younger brother had been covering rule number second आजाता है जिसमें हम speech की बात करेंगे speech डो टाइप की होते है direct speech और indirect speech direct speech इसको बोल जाता है जिसमें हम दो sentence यूज करेंगे first sentence inverted कोमा से बार होगा और second sentence inverted कोमा के अंदर होता है जो बार होता उसको reporting वर्व बोलते है जो अंदर जो होता उसको reporting speech बोल जाता है तो rule number क्या बोलता है कि direct speech में reporting वर्व जो है past tense में होती है और reporting speech present perfect continuous tense में present perfect continuous tense क्या होता है has have been प्रले सुरफ की fourth form जब हम इसको index speech में convert करेंगे तो present perfect continuous tense में बन जाएगा past perfect continuous tense क्या बन जाएगा past perfect continuous tense यानि है तो has have been को had been में convert करेंगे वीना said at she had been watching tv for two hours roll number three फिर से speech के बारे में आता है direct speech और indirect speech इसमें जो direct speech रहेगी उसमें reporting और reporting speech past continuous tense में है तो हम indirect speech में past continuous tense को past perfect continuous tense में change करेंगे दो चीज़ याद रखिए indirect speech में direct speech में reporting speech अगर past continuous tense में है तो हम उसको change करेंगे past perfect continuous tense में indirect speech में तो बिनस said I was working in the office, तो was working क्या हुआ? Past continuous tense, बिनस said that he had been working in the office, was working किस में change हुआ? Had been working, किस में जाता है? Past perfect continuous tense में वैसे Mr. Thakur said to me, you were trying to disturb me तो Mr. Thakur told me that I had been trying to disturb him Future tense के भी च्यार टाइपस है Future indefinite tense, या फिर simple future tense Second है future imperfect tense, future continuous tense, future progressive tense Third है future perfect tense, और fourth है future perfect continuous tense तो present tense, past tense, future tense का structure समझने हैं पहले हम simple present tense का structure समझते हैं जिसमें लिखा subject की first form plus object, फिर simple past tense की बात हुआ जिसमें हमने याद किया था Subject plus work की second form plus object, अब बात आ जाती है simple future tense की, simple future tense में वाज वरक की जगा क्या लग जाएगा, cell will, और वरक की first form का use होगा, फिर object कैसे, use of simple future tense, तो इसके rule सा जाते हैं जिसमें first आता है, simple future tense का, हम यूज ऐसे actions के लिए करते हैं जो आने वाले समय में होंगे कैसे, he will help you, you will go to college tomorrow, my brother will be 25 years next year, she will arrive at 6 o'clock, तो will का हमने हर sentence में use किया, जो कि क्या बताता है, आने वाले समय में होने वाले action के लिए, और action क्या रहेगा, help, go, be, arrive, ये सब क्या action है, जो कि किसमें है, वरक की first form में, तो cell will plus work की first form से बनेगा, simple future tense, अब दोस्तों बात करते है, roll number two, जिसमें आजाते है, conditional sentence, अब conditional sentence में, conditional sentences क्या होते है, जिसमें condition लगाई जाती है, अगर आप ऐसा करोगे, तो आप ऐसा बनोगे, इस तरह से, तो इसमें दो clause यूज होते है, principle close और subordinate close, जो principle close है, उसमें हम यूज करेंगे simple future tense का, और subordinate में हम यूज करेंगे simple present tense का, example देखिए, I sell by a motorcycle when the price comes down, यानि मैं motorcycle खरीद हुआ, जब मुल्या गटेगा, तो इसमें, जो I sell by a motorcycle ये है, principle close, और conditional sentence क्या होगा, when the price comes down, यह condition होगी, जो कि subordinate close बताती है, principle close में हम यूज करेंगे simple future tense का, यानि shell plus वरब की first form का, और subordinate close में हम यूज करेंगे simple present tense का, यानि comes यानि की वरब की first form का, simple present tense का structure का होता, subject plus वरब की first form plus object, उसी परकार second sentence है, यदि तुम यहां आओगे, तो मैं तुमारी मदद करूआ, यदि तुम यह आओगे, यह होगे subordinate, यह condition है, if you come here, condition है, तो subordinate close हुआ, I shall help you, principle close हुआ, और principle close में हम किसका यूज करेंगे simple future tense का, और subordinate में हम यूज करेंगे simple present tense का, यह simple present tense है, और यह simple future tense है, next है, वह है, आएगी, यदि तुम उसे लिखोगे, यदि तुम उसे लिखोगे, यह हो गया condition, तो इसको हम लिखेंगे simple present tense में, क्योंकि यह subordinate close में आएगा, तो उसको लिखेंगे, if you write to her, तो subordinate close है, इसमें हम यूज करेंगे simple present tense का, वह है, आएगी, she will come, principle close, simple future tense, तो sentence क्या मनगा, she will come, if you write to her, दोस्तो, rule no 3 आजाता है, जिसमें future में होने वाले action को express करने के लिए बताय गया है, कि इसके लिए अलग अलग तरह के structure use करते है, future में कुछ action होंगे, future में हम कुछ कारिया करेंगे, या फिर करना पड़ेगा, या फिर करना होगा, इस तरह से कुछ action होते हैं, जो हम future में बताना चाते है, future में उनको express करना चाते है, तो इसके लिए कुछ अलग तरह से structure बनते हैं जो आपको याद रखने होगे और यह काफी इंपोर्टेंट है और डेली लाइफ में बोलने के लिए इनको जाता यूज किया जाता है तो इनके structure आप याद करोगे तो आपकी इंग्रीश बोलने की capability है वो बढ़ जाएगी तो structure याद करते हैं फर्स्ट structure आजाता है subject पलस hedge have पलस infinitive hedge have के साथ किसका यूज करेंगे infinitive का infinitive मतलब two पलस और रख की first form का यह structure हम उस case में यूज करते हैं जहापर हमको future में कुछ काम करना जरूरी होता है जैसे मुझे fish जमा करना है I have to pay the fish तो have to का यूज करेंगे जो कम हम future time में करेंगे या करना पड़ेगा उस समय पर आना है he has to come in time तो has या have का यूज करेंगे have का यूज करेंगे हम I के साथ या फिर plural के साथ और has का यूज करेंगे हम singular के साथ उसे हर कीमत पर इस कारिया को करना है तो she has to do this work at any cost तो जो काम हमें future में करना है करना ही है तो हम उसके लिए किसका यूज करेंगे has have to वो कलस वरफ की first form second आ जाता है जिसमे subject पलस is mr पलस infinitive इस तरह का structure हम कहां पर यूज करेंगे जो future में होने वाला है तो उसके लिए हम यूज करेंगे इस जैमर पलस वरफ की तू पलस वरफ की first form जैसे he is to come to पटना वै पटना आने वाला है तो he is to is to के सातम वरफ की first form come का यूज करेंगे तुम प्रिक्षा में समलित होने वाले हो you are to appear at the exam तो are to appear ये अब तीसरा structure याद करते है each jamr के साथ यहां पर about का यूज करेंगे फिर infinity का यूज करेंगे उपर बिना about का यूज का इसमें हमने about को जोड़ दिया अब sentence का मायने बदल जाता कैसे रोगी मरने मरने को है रोगी मरने को या फिर मरने ही वाला है the patient is about to die तो आप समझे होंगे जो just future में जो near about future में होनी वाला है जो action near about future में जस्ट आने वाले समय में गटने वाला है उसके लिए यूज करेंगे इसमर प्लस about प्लस infinitive the patient is about to die she is about to sing a song तो इस about to use करेंगे हम जो near about time में action होने वाला है और next आजाता है subject प्लस इसमर प्लस going प्लस infinitive अब infinitive यानि टू प्लस वरव की first form और इसमर के बीच में यूज करेंगे going का वो पर हमने यूज किया था about का उससे पहले about और going का यूज नहीं किया था तो तीनों में difference समझेए और इनका meaning समझने की कोशिश करिए जो काम हम करने जा रहे है near about future में करने जा रहे है एक तो होने वाला है एक हम करने जा रहे है तो उसमें हम इस जैमार प्लस गोइंग का यूज करेंगे दोनों का एक साथ यूज करेंगे फिर टू प्लस वरव की first form का यूज करेंगे जैसे मैं कई पूस्त के लिखने जा रहा हूं I am going to write several books वह कल motorcycle खरिदने जा रहा है He is going to buy a motorcycle tomorrow तो आप समझेंगे future continuous tense का structure बनता है subject प्लस cell या फिर will के साथ B प्लस वरव की fourth form प्लस object continuous tense का जहां पर भी यूज होगा वापर हम किसका यूज करेंगे वरव की fourth form का यानि की वरव प्लस ing तो cell विल के साथ याँ पर B का भी यूज करेंगे तब ही हम वरव की fourth form का यूज कर पाएंगे तो ये structure याद करिए इससे पहले हम revise कर लेते हैं present continuous tense का जिसमें हमने EJMR के साथ वरव की fourth form का यूज किया था past continuous tense में हमने वाजवर के साथ वरव की fourth form का यूज किया था और future continuous tense में हम यूज करेंगे cell wheel plus B plus वरव की fourth form जिसका first rule आ जाता है future continuous tense का हम यूज कहां पर करते हैं हम ऐसे actions के लिए करते हैं जो आने वाले सम्में में जारी रहेंगे कैसे कल सुबह वाई cricket खेलता रहेगा तो यह आने वाले सम्में में जारी कारिया के बारे में बताया है he will be playing cricket tomorrow morning वह वहाँ पर रुकी रहेगी she will be staying there will be plus वरव की fourth form कल इस सम्में मैं फिलम देखता रहूंगा add this time tomorrow I shall be watching the film तो cell plus B plus वरव की fourth form rule number second आ जाता है जिसमें बताया है कि future continuous tense का हम future में किसी certain program के लिए किसी fix program के लिए फिर fix plan के लिए use करते है कैसे Manisha will be meeting meet tomorrow Manisha मुझसे कल मिलने आएगी Binya will be staying there till Friday Binya यहाँ पर Friday तक रुकेगा I shall be doing this work till the end of this month मैं इस महिने के last तक यहाँ पर कारिया करता रहूंगा Neerals will be preparing for the examination next month Neerals अगले माईने से exam के तयारी करता रहेगा तो यह future में होने वाले certain program या plan के लिए जिसमें हम will be या cell be के साथ ing का यूज करेंगे यानि कि हम किसका structure यूज करेंगे future continuous tense का अब दोस्तों पढ़ते है future perfect tense जिसमें हम structure यूज करेंगे subject प्लस cell will उसके साथ have का यूज करेंगे perfect जहां पर बात हुई वाँ पर have का यूज हो जाएगा और जहां पर hedge, have, had लग जाता है वाँ पर वरभ की third form का यूज होगा उसके बाद object का यूज करेंगे इससे पहले हम पीछे के दोर revise कर लेते हैं present perfect tense में हम यूज करते थे hedge, have, plus, वरभ की third form past perfect tense में हम यूज करते थे hedge, plus, वरभ की third form और future perfect tense में हम यूज करेंगे cell, will, have, plus, वरभ की third form तो यह आफ याद रखिए इसका rule number first आ जाता है rule number first में बताया गया है कि future perfect tense का यूज हम ऐसे actions के लिए करते हैं जो action future में किसी निद्दार्ग समय पर किसी definite period में खतम हो चुका होगा finish हो चुका होगा कैसे उसका भाई अगले महिने तक कार्य समाफ्थ कर चुका होगा, तो his brother will have finished at the work by next month, तो गर वापस आ चुकी होगी she will have to come back home by evening तो यहाँ पर will have plus वरफ की third form कम का यूज होगा है next आप समझे होगे आगे बढ़ते हैं लेकिन उपर जो हमने वाक्या पड़े हैं, उन वाक्यों में हमने सम्मे सुचक सब्दों का यूज किया यानि time expressing words का यूज किया है कैसे, by next month by evening, before Monday by by next year तो यह होते सम्मे सुचक सब time expressing words जिनका यूज करना जरूर ही है इनके लावा कुछ होर words हैं, जो की time expressing words को बताता है, जिनका हम यूज future perfectance में कर सकते हैं, जैसे by Monday, by Tuesday, by Thursday या फिर by January, by February, by March before Monday, before Sunday या फिर before January, before February तो आप से तरह से याद कर सकते हैं रूल नमबर टू आ जाता है, जिसमें बताए गया है कि future perfectance का यूज हम likelihood या फिर inference actions के लिए करते है, likelihood यानि संभावना और inference मतलब की अनुमान जो कारिया में लगता है, जिसके होने की संभावना है, या फिर जिनका होने का अनुमान है, उसमें हम future perfectance का structure यूज करेंगे लेकिन हम जब उसे sentence को यूज करेंगे, उसका sense past में आएगा, या नि हमें लगएगा कि वो past में past से related है, कैसे सायद, तुमने Mother Tracer का नाम सुना होगा, तो you will have heard the name of Mother Tracer, तो will have heard will have के साथ वरफ की third form का यूज किया है, सायद तुमने गीता पड़ी होगी, you will have read the गीता, सायद mother India film देखा होगा he will have watched the film mother India साथ ही दोस्तों यहाँ पर नोट दिया गया, जिसमें बताएगा कि उपर जो हमने वाक्य यूज किया है, कि तुमने Mother Tracer का नाम सुना होगा, तुमने गीता पड़ी होगी, तुमने Mother India film देखे होगी, अगर आप उस पर जोर देना चाहते है कि तुमको वो करना ही है तो तब हम must का यूज करेंगे, किस की जगापर विल की जगापर, ओपर वाक्य में action को emphasize करने के लिए, कारिया पर जोर डालने के लिए, हम विल की जगा must का यूज करेंगे, काफी important है तुमने Mother Teresa का नाम सुना ही होगा, तुम must have हम यूज करेंगे action को emphasize करने के लिए कारिया पर जोर डालने के लिए अब आजाता है rule number 3, जिसमें बताया गया है कि future में दो कारियों के बारे में, अगर future में दो कारिया होने की संभावना है यानि future में दो कारिया होंगे एक पहले और एक बाद में एक पहले समाफ्ट हो चुका होगा और दूसरा कारिया उसके बाद में समाफ्ट हो चुका होगा कब future में, future के बारे में बताएंगे, तो हम उसमें future perfect tense और simple पास टेंस दो टेंस यूज़ करेंगे जो कारिया पहले होगा उसके लिए हम यूज़ करेंगे future perfect टेंस का यानि की will have plus वर्फ की third form का और जो कारिया बाद में होगा उसमें हम यूज़ करेंगे simple present tense का यानि की only वर्फ की first form का कैसे तुमारे आने से पहले मैं अपना कारिया समाफ्थ कर चुका होगा तो आने से पहले कारिया समाफ्थ कर चुका होगा यह दो कारिया हो जाते जो future में होगे तो पहले कौन सा कारिया होगा कारिया समाफ्ट कर चुका होगा तो यह पहले कारिया होगा इसमें हम यूज करेंगे future perfect tense का I shall have finished my work और second sentence बनेगा तुम्हारे आने से पहले जो की simple past tense के साथ यूज किया जाएगा यानि before you come तो आप समझोंगे तुम्हारे आने से पहले मैं कारिया कर चुका होगा I shall have finished my work before you come वर्षा होने से पहले पोदे शूख चुके होगे The plant will have dried before it rains और दोस्तो future tense का last type आजाता है future perfect continuous tense जिसमें हम structure यूज करेंगे subject plus cell will plus have been plus work की fourth form plus object इस से पहले हम revise कर लेते हैं present और past का present perfect continuous tense में हम यूज करते थे has और have been plus work की work की fourth form यानि की work plus ing और past perfect continuous tense में हम यूज करते थे had been plus work की fourth form और future perfect continuous tense में हम यूज करेंगे cell will have been plus work की fourth form तो त्यूनों में difference समझ माय होगा अब दोस्तों उसके rules पढ़ते हैं जिसमें एकी rule दिया गया है future perfect continuous tense का यूज हम ऐसे actions के लिए करते हैं जो future में जारी रहेंगे लेकिन एक निच्चित सम्य तक जारी रहेंगे तो इसमें हम निच्चित सम्य के लिए words यूज करेंगे आपको मैंने पहले बताए कि present perfect continuous tense past perfect continuous tense दोनों में हम for और since का यूज करेंगे लेकिन future perfect continuous tense में हम यूज करेंगे from का since और for का यूज नहीं क्या जाएगा और since और for का भी अलग-अलग तरीके से यूज क्या जाता है यह already मैं फर्स्ट वीडियो में बता चुका हूँ for का यूज किस सम्मे के लिए होगा और since का यूज किस सम्मे के साथ होगा तो इसके example पढ़ते है लता विल हैव बिन सिंगिंग फ्रों मॉर्निंग लता सुबह से गार रही होगी दा फार्मर्ष विल हैव बिन वर्किंग इन दा फिल्ड किसान खेतों में कारिया कर रहे होंगे तो विल हैव बिन वर्किंग फ्रों की फॉर्थ फॉर्म विल हैव बिन प्लेइंग क्रिकेट फॉर टू डेज वे दो दिनों से खेल रहा होगा बाई दा एंड अफ दिस मन्थ आई सैल हैव बिन टीचिंग here for five years तो इस परकार से आप यूज कर सकते है future perfect tense का जो की future में actions को एक निच्चित सम्य तक जारी रहने के लिए बताता है और साथ ही याँ पर दो condition बताए गई है की by plus time expressing words का प्रियोग हम future perfect tense के लिए करते है तो by के साथ हम किसका यूज करते है time expressing words का time expressing words कई बार repeat कर चुका हूँ और second important आज आता है future tense में हम point of time को express करने के लिए हम यूज करते है from का since का use नहीं करेंगे किसका use करेंगे from का तो ये little bit difference है तो दोस्तो ये थी आज की वीडियो इस वीडियो के साथ tense का ये chapter खतम हो जाता है इस tense के उपर हमने 5 वीडियो बढ़ाई है जिसमें हमने इस chapter में दिये गए हर topic को अच्छे तरीके से समझा है हर rules को हर example को cover किया है और आपको बेहतर तरीके से बताने की courses किया है आपको ये वीडियो कैसे लगी अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगी है तो comment करके जरूर बताए और like और share जरूर करे जरूर ने मेरा channel अभी तक subscribe नहीं किया इस channel को subscribe करे तो जल्दी मिलते है next video में जिसमें हम सुरू करेंगे chapter number 11 यानि के narration narration भी competition exam में काफी पूछी जाते है वो भी competition exam के लिए काफी important chapter है तो उसकी सुरुआत हम next video से करेंगे तो दोस्तों हसते रहिए मुस्कराते रहिए जी जान लगा कर पढ़ाई करिए best of luck सभी को thank you जैहिन जैबार्त बंद्रात्रम